हेलो सेमस्ट आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं लोकी के कोप्ते बनाने की रेश्पी बहुत ही आश्थानिai । कोपते बनाते वाकत हमें छोटी खोटी बातों का ध्यान रखना होता है जिससे रही हुर्ड कोपते में की देद जाय के हुर्ट फिर होतीं चपाट से G harования लेंगे, इसके छिलकों को ऐसे उतार देंगे, छिलका उतारने के बाद इसको अच्छी तरह से धू लेंगे, अब इसको दो के दो भागों में कर लिया है, अब इसको ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे, जो बारिक ग्रेटर है जहां से वहां से इसको ग्रेट करेंगे, बारिक करने से हमारे कोपते का जो पेश्ट बनेगा वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा जितना भी हो सके आप यहां इसको बारिक वाले साइज से ग्रेट कीजिए अब हमारा एक ग्रेट हो चुका है अब इसके पानी को निकाल देंगे लोकी के अंदर ज्यादा पानी होता है इसको टाइट हाथों से दबाएंगे और जो एक्स्ट्रा पानी इसके अंदर है उसको निकाल देंगे ऐसे दबाती जाएंगे इसको टाइट हाथों से और इसको आप हमारा यह पेश्ट बनाएंगे इलोक की जो हमने पानी निकाला हुआ है इसके अंदर अब हमने यह हल्दी डाल दी धनिया पाउडर डाल दिया अदरक और लहसुन का पेश्ट डाल दिया अब इसके अंदर बेशन डालेंगे तीन चमच तीन चमच बेशन डालने के बाद फिर तीन चार चमच डाल देंगे और इसको मिला के देखेंगे अब इसके अंदर ये काले मिरच और जीरो को भून के थोड़ा सा रोष्ट करके जब डाला है ये अब इसको अच्छे से मिलाएंगे और देखेंगे इसके अंदर थोड़ा सा और डिलेगा बेशन अब लाल मिरच डालेंगे इसके अंदर और बेशन और डालेंगे थोड़ा सा अब ये लूज दिखाई दिता है थोड़ा सा इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारे सभी मसाले पेश्ट में अच्छे से मिल जाएं अब बेशन और डाल देंगे तीन चार बेशन और डाल दिया अब इसको फिर से मिलाएंगे अच्छे से और मिलाके इस पेश्ट को तयार करेंगे नमक अभी इसमें नहीं डाला है नमक को हम लाश्ट में डालेंगे जब ये हमारा बनने की स्टेज पे आ जाएगा अगर पहले से नमक डाल देंगे तो ये लूज हो जाएगा, अब हमारा पेश्ट तयार है, इसके अंदर हम ये प्याज डाल देंगे, और सवाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे, अब इसको अच्छे से मिलाएंगे, ये मैंने जीरे को थूड़ा सा रोष्ट करके और इसको बारिक करके तब डाला है, अब इन सभी चीजों को मिला देंगे, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, ताकि हमारा ये पेश्ट अच्छे बन किया है, अब इसको बनाना कोपते को शुरू करेंगे, गैस कोन किया है, और इसमें तील डाल दिया, थोड़ा थोड़ा करके इसको डालते जाएंगे, छोटे साइज में ब बाद फ्लेम को लो मीडियम पे रखेंगे हाई पे करेंगे तो यह अंदर से कच्चे रह जाएंगे थोड़ा-थोड़ा करके पेश्ट को ऐसे डालते जाएंगे और जब यह नीचे की साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं तो इनको फिर पल्टेंगे अब यह हमारे देखी फ्रेंट्स नीचे से फ्राई हो चुके हैं अब इनको पल्ट देंगे यह हमारे ऐसे कोपते बन जाएंगे बहुत ही टेस्टी बन के आएंगे आप भी एक बार इसी तरह से बना के देखीगा ऐसे इसको पल्ट यह सबी कोपते मैंने पल्ट दिये हैं यह नीचे से फ्राई हो चुके हैं लो से मीडियम फिलेम रखेंगे तो अच्छे से फ्राई होके आएंगे अंदर से कच्छे नहीं रहेंगे इनको ऐसे पल्टते जाएंगे यह हमारे कोपते बनके तयार हो गए है अब इनको एक पलेट में निकाल लेंगे ऐसे करेंगे जो एक्स्ट्रा तेल है वो हमारा कडाही में ही रह जाएगा ऐसे निकालेंगे और सभी को पलेट में निकाल लेंगे और अब हमारे कोपते ये बनके तयार है अब हम इसके लिए दूसरा राउंड भी हमारा बन के तयार है इनको भी ऐसे ही निकाल लेगे दो बार कोपते बन के हमारे तयार हो गई है अब इसकी ग्रेवी बनाएंगे कड़ाई में दो चमची तेल डाल दिया दो बड़े चमच तेल के डाली है और फ्लेम को लो रखेंगे इसके अंदर ये 1.5 टी स्पूंज जीरा डाला है अब इसके अंदर ये धनिया पाउडर डाला है अब इसके अंदर हिंग डालेंगे गैस के फ्लेम को लो करेंगे नहीं तो ये हमारे मसाल एक दम जल जाएंगे इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे ये हमारे मसाले ब्राउन कलर के हो गए है गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे इसको धिमी आज में ऐसे ही करते जाएंगे और अब इसके अंदर एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इस प्याज को भी इसी तरह से फ्राई करेंगे इसको हिलाती जाएंगे ऐसे ये अद्रक और लहसुन का पेश्ट डालेंगे इन सभी चीजों को अच्छे से भूम लेंगे ये हमारे प्याज ब्राउन हो चुके हैं अब इनके अंदर दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे ऐसे मिर्चों को फ्राई करेंगे तो इनका तीखा फन बहुत ही कम हो जाएगा ज्यादा तीख ही नहीं रहेंगे क्योंकि हमने गरेवी बनाते वकत लाल मिर्च पोडर भी डालना है ये हमारे प्याज भुन चुके हैं इसके अंदर ये टमाटर के प्यूरी बनाई है मैंने चार टमाटर थे और दो प्याज थे इनके प्यूरी बनाके इसको डाल दिया अब इसको अच्छी से मिला लेंगे सभी मसालों को ऐसे अच्छी से मिक्स कर देंगे अब इसके अंदर डालेंगे आधा चमच हल्दी फिर डालेंगे इसके अंदर स्वादनुसार नमक आप डालेंगे इसके अंदर आधा चमच लाल मिर्ची पाउडर अब डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर धनिया पाउडर है थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया इसके अंदर अब इन सभी मसालों को मिक्स कर देंगे इसको अच्से से ऐसे गुमाते जाएंगे और हमारे सभी मसाले मिक्स हो जाएंगे अब इसको ढखके रख देंगे दो-तीन मिनट के लिए ये हमारी ग्रेवी बनके तयार है बहुत ही अच्छी कुसबू आई है बहुत ही अच्छे से बनके आई है अब इसके अंदर हम अपने जो हमने कोपते बनाई थे उनकोपतों को हम इस पैन में डालती जाएंगे सभी कोपते पैन में डालेंगे अब इनको अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे सभी मसालों में मिक्स हो जाएंगे अच्छे से ऐसे मिला देंगे अब हमारे कोपते अच्छे से मिक्स हो गए हैं देखे फ्रेंट्स आप भी इसी तरह से एक बार कोपते की रेश्पी बना के जरूर देखियों और ऐसे कोपते बनाईए और बताइए आप कोप मेरी ये रेश्पी कैसी लगी अगर आपको मेरी रैस्पी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अब इसके अंदर हमने ये एक कप पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिला देंगे ऐसे अच्छे से मिलाने के बाद ऐसे मिलाएंगे इसको गैस के फिलेम को मीडियम से लो ही रखेंगे हाई नहीं रखेंगे अब मैंने दो आलू लिये हैं और उनको बहुत ही बारिक उसमें काटा है बहुत ही बारिक स्लाइस सिकाटी है मैंने इसकी इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारे सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं देखे फ्रेंट्स बहुत ही टेस्टी रेस्पी बनके आएगी बहुत ही टेस्टी कोपते आएगे आप एक बार बना के खा के देखीगा अ अच्छी खुश्वु आई है और बहुत ही अच्छे कोपते बनके आई है आप इनको हम एक बाउल में सिरव करेंगे इसको बाउल में लेंगे हमारे कोपते बनके तयार हैं आप एक बार इस रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजियेगा और बनाएएगा खायेगा और अपने अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए